अमरिका दी अदालत ने देश्टे राष्ट पती जो वाइडन दे प्रिशासन दी अपील नू राध कर दे हुए पाकिस्तानी मूल दे कैनेडियन कारोबारी तहवर राणा दी पारत हवालगी ते रोकल गौन दा हुकम देता है राणा दो हजार आठ दे बंबई अतवादी हमलेच अपनी शिमूलियत देले पारत विच मुकदमेदा सामना कर रहा है राणा ने कैलिफोर्निया दे सेंट्रल डिस्टिक विच अमरीकी जला अदालत दे हुकम अवरुद नौवी सरक्ट कोट ओफ अपील्स विच अपील किती है जिसने हाबियस कॉप्स रिट पटिशन नू खारिज कर देता एते दास दिये कि हाबियस कॉप्स एक किसम दा कनूनी वरंट है जिस तौरा किसे गैर कनूनी करना करके गिरफतार की ते विक्ती नू रिहा किता चा सकता है किंद्री कैलिफोर्निया ले यूएस दला अदालत ने जाज डेल एस फिशर ने अपड़े हालिया हुकम देविच किया कि राणा नू हवालगी ते रोक दी मांग करन दे लेई उस ते एक पक्खी अर्जी दी आक्या है जाज फिशर ने 18 अगश्ट नू दिते हुकमा दे विच किया सिगा कि अमरीकी अदालत ओफ अपील्स फॉर्ड नौवे सकट सामने लंबत राणा दी अपील ते फैसला होन तक राणा दी पारत हवालगी ते रोक लाई जान दी है इस तरह जाज ने सरकार्दगा उना सिफार्शा नू रद कर दिता कि राणा दी हवालगी ते कोई रोक नहीं होनी चाही दी राणा बंबई हमल्यां विच अपड़ी पुमिका नू लेके दोशान दा समिना कर रहे हैं अते मन्या जानदा है कि उसे पाकिस्तानी अमरीकी आतवादी डेविड नाल संबंसन जो छबी ग्यारां दे बंबई हमल्यां दे मुख साज़श कर तामा विचो एक सी दाज ने क्या कि हवालगी संदी दी तारा छे विच अपरादा सही अर्थस पश्ट नहीं है अते वकवख नियाएक वकवख सिटे कड सकते ने राणा दी स्थिते निश्चत तौर ते विचार्ज हो गया धिए अपील दी सुनवाई विच सही पाई जासकती है जाजने लिखिया कि पारत दी हवालगी दी बेंती दी पालना जरूरी है पर राणा दी हवालगी दी कारवाई तिन सालां तो वाद समय तो चल रही है जिस्तों पदा चल दे किस प्रकीरियां विच होन तक कोई जल्दबाजी नहीं होई US Court of Appeals for the 9th Circuit ने राणा नू 10 October तो पहला अपनियां दलीलना पेश करन दे लिखिया अते अमरीकी सरकार नू 8 नवंबर तक कारवाई पूरी करन दा समाधता है